हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते रहते हैं। आइए आज बात कर लेते हैं JINDAL WORLDWIDE लिमिटेड के स्टॉक की। दोस्तों, इस स्टॉक में फ्राइडे के दिन अपर जो है आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला था। आप देख सकते हो 0.62% की रैली इस स्टॉक में देखने को मिली थी। ये जो स्टॉक है 310.50 रुपीज़ पे जो है वो आपको क्लोज होता दिखा था। तो आइए देख लेते हैं कि आने वाले टाइम में इसके टारगेट क्या रह सकते हैं, इसके फाइनेंशियल्स किस तरह के निकल कर आ रहे हैं, टेक्निकल लेवल कौन-कौन से हैं, सारे डिटेल आइए एक एक करके हम चेक करेंगे। तो एंड तक आप हमारे वीडियो के साथ बने रहें। सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो, पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस करें। इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दें और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके स्टॉक की ही पास्ट परफॉर्मेंस देख लेते हैं। लास्ट फाइव डे का डाटा देखें, 1.14% की तेज़ी इस स्टॉक में देखने को मिलेगी। पहले इस स्टॉक में डाउन ट्रेंड चल रहा था, लेकिन 292 के अराउंड इस स्टॉक ने अपना सपोर्ट बनाया है। यहाँ से बहुत ही अच्छी रिकवरी भी इस स्टॉक में देखने को मिल चुकी है, ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल गया है। वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखें, 6.32% की रैली है। इसका जो अपर रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है 375 के अराउंड निकल कर आ रहा है। यहाँ से इस स्टॉक में जो है वो आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखें, 125% की रैली इस स्टॉक में देखने को मिल चुकी है। पहले इसमें बहुत ही फास्ट रैली हो रही थी, फिर कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन भी हुई थी। अभी भी ये जो स्टॉक है अपनी कंसोलिडेशन रेंज में ही चल रहा है। आपको रेंज बाउंड काम इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है। अपर रेजिस्टेंस और लोअर सपोर्ट लेवल के बीच में ही ये जो स्टॉक है आपको trade करता दिखेगा। अपर रेजिस्टेंस लेवल 375 के अराउंड देखने को मिल रहा है। आइए आगे बढ़ते हैं, इसका कुछ वन ईयर का पैटर्न देख लेते हैं। तो लास्ट वन ईयर में 504% के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको देखने को मिल जाएंगे। छोटी छोटी करेक्शंस के बाद इस स्टॉक में रैली ही देखने को मिली है। फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे और बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, 660% के बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसमें लीनियरली रिटर्न्स बने हैं। कई बार बहुत ही फास्ट रैली भी इस स्टॉक में हो जाती है, कई बार डाउन ट्रेंड भी देखने को मिल जाता है, कई बार ये जो स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए कंसोलिडेशन में भी चला जाता है। तो ये आपको नोट करके रखना होगा। दोस्तों ये जो टाइम पीरियड है, ये जब ये जो स्टॉक है कंसोलिडेशन में जाता है तो उस टाइम स्टॉक को पकड़ के रखना बहुत ही मुश्किल होता है। तो यदि आप इस स्टॉक को होल्ड कर गए तो कल को बहुत ही अच्छा पैसा आपका स्टॉक में बनेगा। तो यही stock market का जो परफॉर्मेंस का जो, अ, होता है। अ, यदि ऑल टाइम का डाटा देखें तो यहाँ पे भी बढ़िया रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे, नियरली 1100% के रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे। 210 से लेके आज तक इस स्टॉक में 1100% के रिटर्न्स बन चुके हैं। तो आइए इसके लेटेस्ट फाइनेंशियल्स भी जान लेते हैं। ये जो कंपनी है 1986 में शुरू हुई थी, इंडिया बेस्ड कंपनी है और जिसके जो नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं 2261 हैं।
तो इसकी डिफरेंट सब्सिडीज़ भी देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि Planet Spinning Mills Private Limited, Jilco Securities Limited. यदि इसके दिसंबर 21 के नंबर्स देखें तो बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला है। रेवेन्यू में 14% की ग्रोथ है, इनकम में 22% की ग्रोथ है, ईपीएस में 21% की ग्रोथ है, मार्जिन भी 6.31% की ग्रोथ शो कर रहा है और ऑपरेटिंग इनकम में भी 33% की ग्रोथ जो है वो आपको देखने को मिल चुकी है on a year on year basis. तो आइए इसके लेटेस्ट फाइनेंशियल स्कोर चेक कर लेते हैं। हम आपको ले चलते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की साइट पे, देख लेते हैं कि आजकल इस स्टॉक में क्या ट्रेंड चल रहा है, इसका फाइनेंशियल स्कोर किस तरह का निकल कर आ रहा है और लास्ट थ्री मंथ्स में इस स्टॉक की परफॉर्मेंस किस तरह चेंज हुई है और इसकी लेटेस्ट अनाउंसमेंट क्या है वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इस कंपनी की जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है बहुत ही पॉजिटिव निकल कर आ रही है। Jindal Worldwide reported very positive financial performance in the December 2021 and the score has fallen to 25 to 20, uh, from 26 in the last three months. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस कंपनी का फाइनेंशियल स्कोर, फाइनेंशियल ट्रेंड बहुत ही पॉजिटिव है, वेरी वेरी पॉजिटिव निकल कर आ रहा है as per the Bombay Stock Exchange. तो ये जो दोस्तों जो फाइनेंशियल स्कोर होता है ये कैलकुलेट किया जाता है based on the different parameters, जैसे उस कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ किस तरह की है, इस कंपनी का SHAREHOLDING पैटर्न किस तरह का है, इनकम की ग्रोथ क्या है, प्रॉफिट किस तरह का है। तो सारे पैरामीटर्स मिला के इस कंपनी का जो फाइनेंशियल ट्रेंड है बहुत ही पॉजिटिव है और लास्ट थ्री मंथ्स में नियरली फ्लैट ही है, आप कह सकते हो माइनरली रिड्यूस हुआ है। इसकी जो R O C E A percentage है that is highest at 16.22%, operating profit to interest is also highest at 5.40 times, net sales is also highest at the 675 crores. यदि इस कंपनी का टेक्निकल ट्रेंड देखें तो एम ए सी डी जो है वो माइल्डली बीरिश ही ट्रेंड आजकल शो कर रहे हैं। जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया है, ये जो स्टॉक है चार्ट में भी आपको बीरिश ट्रेंड शो कर रहा है, कंसोलिडेशन रेंज में ही आजकल इस स्टॉक में काम हो रहा है, हमने आपको पहले ही चार्ट में बताया है। तो इसमें जो है आपको माइल्डली बीरिश ट्रेंड देखने को मिलेगा। K S T is also bearish. तो आइए इसका कुछ और पैरामीटर देख लेते हैं, डिलीवरी की पोजीशन देख लेते हैं। फ्राइडे के दिन इस स्टॉक में 100% की डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगी। ट्रेडेड क्वांटिटी 4502 है, डिलीवरेबल क्वांटिटी भी सेम है, तो 100% की आपको जो है वो यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिल जाएगी। ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। आइए इसकी लेटेस्ट अनाउंसमेंट भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे इस कंपनी में एक लेटेस्ट अनाउंसमेंट भी की हुई है, प्रेस रिलीज भी किया हुआ है। The Jindal Worldwide Limited has inform the exchange about the press release dated 5th May 2022 titled Jindal Worldwide makes foray into EV sector. तो ये जो कंपनी है अब इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्टर में भी इको, अ, फोरे करने जा रही है और इस कंपनी ने अर्थ एनर्जी ईवी को अक्वायर कर लिया है। तो ये बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है दोस्तों। ये जो कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने जा रही है, जैसे कि आपको पता है आने वाले टाइम में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है, इसमें आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छा ट्रेंड देखने को मिल सकता है। अब ये जो कंपनी है ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में फॉरे करने जा रही है। बेसिकली ये जो कंपनी है पहले टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है, लेकिन अब ये जो कंपनी है डिवर्सिफिकेशन की ओर बढ़ रही है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, इसीलिए ही फ्राइडे के दिन इस स्टॉक में आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला है। अदरवाइज स्टॉक मार्केट में नेगेटिव ट्रेंड था। सबसे बड़ी इस कंपनी की स्ट्रेंथ देखें तो ये जो कंपनी है एक कैश रिच कंपनी है और इस कंपनी के पास कैश भी बढ़ रहा है, कैश फ्लो भी बढ़ रहा है। मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो 6,235 करोड़ का है। पीई रेशो 68.49 की है, सेक्टर की पीई रेशो 5.94 की है। तो सेक्टर के कंपैरेटिवली ये जो स्टॉक है आपको अभी कॉस्टली दिख रहा है, कॉस्टली मिलेगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ और पैरामीटर भी हम डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। तो आजकल इस स्टॉक में जरूर बीरिश ट्रेंड देखने को मिल जाएगा। प्राइस की परफॉर्मेंस हम आपको बता चुके हैं, शॉर्ट टर्म में जरूर इसमें प्रॉफिट बुकिंग है, वॉलेटिलिटी है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ईयर टिल डेट का, वन ईयर का, थ्री ईयर का डाटा देखोगे तो बहुत ही शानदार रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो आइए आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों, इसके कुछ और पैरामीटर हम जो है डिटेल में स्टडी कर लेते हैं, क्योंकि स्टॉक मार्केट में वॉलेटिलिटी चल रही है, तो इसलिए आपको स्टॉक मार्केट में बहुत ही ध्यान से इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, स्टॉक स्पेसिफिक रह के ही इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो आइए देख लेते हैं कि इसमें जो ट्रेंड है किस तरह चेंज हो रहा है, शेयरहोल्डिंग का ट्रेंड कैसे चेंज हो रहा है। जहाँ पे आप देख सकते हो promoters have unpledged 1.39% of shares in the last quarter and the total pledge now stands at 6.21%। दोस्तों आप देख सकते हो जो प्रमोटर के प्लेज शेयर्स हैं वो भी रिड्यूस हो रहे हैं। इसका मतलब है कि इस कंपनी का डेप्ट जो है वो आपको रिड्यूस होता दिख रहा है। Promoter holding remains unchanged. Then FIIs have increase their holding. ये सबसे पॉजिटिव पॉइंट है दोस्तों, जो एफ आई आईज हैं वो अपनी होल्डिंग इस कंपनी में जो है वो इंक्रीजिंग कर रहे हैं, ये बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड है। तो यदि इसकी वैल्यूएशन देखें तो वैल्यूएशन जरूर आपको थोड़ी कॉस्टली दिख जाएगी, लेकिन आर ओ ई परसेंटेज का डाटा देखोगे तो बहुत ही डिसेंट वैल्यू है, 10.51% की वैल्यू है, पीई रेशो 68 की है, price to book ratio nearly 15 के अराउंड है। यदि डेप्ट टू इक्विटी रेशो देखें तो ये कंपनी लो डेप्ट कंपनी है, एक से कम ही है। तो इन द एंड हम आपको ये कह सकते हैं ये जो कंपनी है फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, हेल्दी कंपनी है और इस कंपनी के टेक्निकल्स अभी बीरिश में ट्रेंड शो कर रहे हैं जैसे आप देख सकते हो। लेकिन इसके फाइनेंशियल जो हैं क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे यदि आप देखोगे इसके नंबर्स जून 21 ऑनवर्ड्स इस कंपनी के रेवेन्यू में कंटिन्यूसली ग्रोथ ही देखने को मिली है। जून 20 में 21 में इसका रेवेन्यू 524 करोड़ था, सितंबर 21 में 630 करोड़ हो गया है, दिसंबर 21 में 675 करोड़ हो गया है। सिमिलरली नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको इंक्रीजिंग ट्रेंड जो है वो देखने को मिल जाएगा। From last three to four quarters March 21 onward इस कंपनी के नेट प्रॉफिट में ग्रोथ ही देखने को मिल रही है। तो ये बहुत ही प्लस पॉइंट है दोस्तों, आप धीरे धीरे करके इस स्टॉक को अकमुलेट करें क्योंकि फाइनेंशियली बहुत ही अच्छी कंपनी है, टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी है, financials are very very positive. इसका शेयरहोल्डिंग भी एफ आई एस जो है वो आप देख सकते हो अब खरीदारी कर रहे हैं और उनका जो SHAREHOLDING है पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। तो इसलिए आप इस स्टॉक को धीरे धीरे करके अकमुलेशन करें, क्योंकि अभी कंसोलिडेशन में चल रहा है। कोई भी डिप मिलता है इसमें खरीदारी करें, क्योंकि कल को यदि इसने कंसोलिडेशन रेंज को ब्रेक कर दिया फिर इस स्टॉक को पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। यदि इसके मार्च 22 के नंबर्स पॉजिटिव रहते हैं तो इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी जो है आपको ब्रेकआउट आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। इसलिए आप इस स्टॉक को धीरे धीरे करके अकमुलेट करें। नेक्स्ट जो इसका टारगेट है वो आपको 400 का देखने को मिल सकता है in the next one year. तो दोस्तों STOCK MARKET में यदि आप लो वैल्यूएशंस में ही खरीदारी करोगे तभी पैसा कमा सकोगे। So thanks again.